bhiwani के गांव बड़सी में पटाखा फैक्ट्री में धमाका होने से दो मासूम बच्चों की मौत हो गई। पटाखा फैक्ट्री में धमाका होते ही आसपास के क्षेत्र में सनसनी फैल गई। वहीं पुलिस व एम्बुलेंस टीम मौके पर पहुंची है, जिसके बाद बम स्क्वाड हरियाणा की टीम ने मौके पर पहुंचकर घटनास्थल का जायजा लिया। टीम के अधिकारी मौके पर रखे हुए पटाखों का जायजा ले रहे हैं ताकि किसी प्रकार से कोई दूसरा धमाका न हो। बम स्क्वाड टीम के लगभग आठ से दस कर्मचारी पहुंचे हैं। थाना बवानी खेड़ा से एसएचओ पवन कुमार अपनी टीम के साथ मौके पर तैनात हैं। वहीं मृतकों का bhiwani के नागरिक अस्पताल में पोस्टमार्टम कराया जा रहा है। बता दें कि गांव बड़सी में बुधवार को करीब दो बजे पटाखा फैक्ट्री में धमाका हो गया। धमाके से फैक्ट्री में काम कर रहे दो बच्चों की मौत हो गई। दोनों बच्चे फैक्ट्री में पटाखों में बारूद डालने का काम करते थे। चौदह वर्षीय सचिन और सोलह वर्षीय मासूम यूपी के रहने वाले थे और परिवार सहित गांव में रहते थे। धमाके में दोनों बच्चों के शरीर के टुकड़े होकर बिखर गए। दोनों बच्चों की मौत से परिवार के लोगों का बुरा हाल है।
ये सूचना मिली थी पुलिस के द्वारा कि एक डेड बॉडी है दो, जो कि अननोन है।
तो क्या
जैसे हमें सूचना मिली, हमने एम्बुलेंस भेज दी अपने यहाँ से। एक मिलक मिलकपुर है पटाखा फैक्ट्री, जहाँ से डेड बॉडी मिली है, अननोन है, बाकी तो बॉडी पूरी तरह से आइडेंटिफाई है। जैसे ही सूचना मिली, हमने एम्बुलेंस भेज दी और अभी कार्रवाई स्टार्ट है। कल तक सब पोस्टमार्टम हो जाएगा, बाकी बता देंगे आपको।
सर क्या सूचना मिली थी पटाखा फैक्ट्री में कोई आग लगी थी या किस प्रकार?
नहीं, विस्फोट हुआ था। हाँ,
डेड बॉडी किस हालत में है जी?
बिल्कुल ही मतलब हाथ पैर है ही नहीं, किसी गर्दन नहीं है, बिल्कुल ही डिसोरिएंटेड और क्या।
मतलब पहचान अभी नहीं हो पा रही है।
नहीं, बिल्कुल नहीं, आइडेंटिफाई कर ही नहीं पा रहे किसी को। Thank you.